नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका EXAMINATION सत्ताईस में। आज हम पढ़ेंगे Time and work का पार्ट सेकेंड। इससे पहले पार्ट फर्स्ट पढ़ चुके हैं। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से देख लीजिए, या सर्च बार पर EXAMINATION सत्ताईस सर्च कीजिए, वहां आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। तो चलिए क्वेश्चंस पर चलते हैं। ए तथा बी मिलकर एक कार्य को अठारह दिन में करते हैं, जबकि बी तथा सी मिलकर इसे चौबीस दिन में और सी तथा ए मिलकर छत्तीस दिन में समाप्त कर सकते हैं। तो ए बी सी तीनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे? देखिए दोस्तों, ए और बी कितने दिन में कर रहे हैं? अठारह दिन में कर रहे हैं। बी और सी चौबीस दिन में करते हैं और सी और ए छत्तीस दिन में समाप्त करते हैं। तो हमें क्या ज्ञात करना है? ए बी सी तीनों मिलकर इस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे। तो चलिए हल करते हैं। तो क्वेश्चन बोल रहा है ए और बी मिलकर कार्य को कितने दिन में कर रहे हैं? अठारह दिन में करते हैं। बी और सी मिलकर कितने दिन में करते हैं? चौबीस दिन में करते हैं। और सी और ए मिलकर छत्तीस दिन में करते हैं। तो देखिए दोस्तों, अठारह, चौबीस और छत्तीस का एल सी एम ले लेते हैं। अठारह, चौबीस और छत्तीस का एल सी एम कितना आ जाएगा? बहत्तर आ जाएगा। ये क्या निकल गया? कुल कार्य निकल गया। अब अठारह का बहत्तर में भाग दे दीजिए, कितने बार जाता है? ये जाता है चार बार जाएगा। चौबीस का बहत्तर में कितने बार भाग जाएगा? तीन बार जाएगा। और छत्तीस का दो बार जाता है। तो ये क्या निकल गया दोस्तों? चार तीन दो, एक दिन की कार्य क्षमता निकल गई, एक दिन की कार्य क्षमता, और बहत्तर निकल गया टोटल कार्य। तो देखिए दोस्तों, चार और तीन और दो कितने हो गए? नौ हो गए। एक दिन की कार्य क्षमता ए बी सी की कार्य क्षमता एक दिन की कितनी है? नौ यूनिट है। और कुल कार्य कितना है? बहत्तर है। तो एक दिन में नौ यूनिट कार्य करते हैं, तो बहत्तर यूनिट कार्य कितने दिन में करेंगे? तो चलिए निकालते हैं। बहत्तर बटे नौ कर देते हैं, तो कितने बार कट गया? आठ बार कट गया। तो देखिए दोस्तों, ए भी दो बार आया है, बी भी दो बार आया है और सी भी दो बार आया है, सब दो दो बार आए हैं। तो हम क्या करेंगे, आठ में दो का गुणा कर देंगे, तो क्या हो जाएगा? ये हो जाता है सोलह। तो कार्य कितने दिन में करेंगे? ए बी और सी मिलकर कार्य पूरा कार्य सोलह दिन में करेंगे। या तो हम कुल कार्य को डबल कर सकते थे या आंसर को डबल कर सकते थे। तो हमने आंसर को डबल किया, कुल कार्य को भी डबल कर सकते हैं, आंसर यही आएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
किसी कार्य के सात बटे दस भाग को ए पंद्रह दिन में पूरा कर सकता है। उसके पश्चात वह बी की सहायता से शेष कार्य को चार दिन में पूरा करता है। पूरे कार्य को ए तथा बी मिलकर कितने दिन में पूरा करेंगे? किसी कार्य को सात बटे दस भाग को ए पंद्रह दिन में कर सकता है, इसके पश्चात वह बी की सहायता से शेष कार्य को चार दिन में पूरा कर सकता है। तो पूरे कार्य को ए तथा बी मिलकर कितने दिन में पूरा करेंगे ये ज्ञात करना है। तो चलिए हल करते हैं। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए जो है सात बटे दस भाग कार्य कितने दिन में कर रहा है, पंद्रह दिन में करता है। उसके बाद क्या बी शेष कार्य को, तो देखिए दस पूरा कार्य कितना है, दस यूनिट है, उसमें से ए सात यूनिट कर रहा है, तो शेष कितना बचा, तीन यूनिट बचा। तो शेष कार्य को और ए और बी दोनों मिलकर करते हैं, तो ए धन बी, शेष कार्य कितना बचा, तीन बटे दस यूनिट। कितने दिन में कर रहे हैं, चार दिन में कर रहे हैं। तो देखिए दोस्तों तीन भाग कार्य चार दिन में कर रहे हैं, दस में से तीन भाग कार्य चार दिन में कर रहे हैं, तो एक भाग कितने दिन में करेंगे, तो क्या करेंगे दोस्तों, एक भाग कितने दिन में करेंगे, ये करेंगे चार बटे तीन गुणा दस। इस साइड पक्षांतर होएगा तो दस गुणे में चल जाएगा, तो ये हो जाएगा चालीस बटे तीन। चालीस बटे तीन को हम लिख सकते हैं दोस्तों तेरह सही एक बटे तीन, तेरह तिया तेरह तिया उनचालीस और एक चालीस बटे तीन, इस तरह लिख सकते हैं। तो पूरे कार्य को ए तथा बी मिलकर कितने दिन में करेंगे, तेरह सही एक बटे तीन दिन में, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ए बी सी एक कार्य को क्रमशः छत्तीस दिन में, चौवन दिन में तथा बहत्तर दिन में पूरा कर सकते हैं। तीनों ने मिलकर कार्य आरंभ किया। काम समाप्त होने से आठ दिन पहले ए ने काम छोड़ दिया। काम समाप्त होने से आठ दिन पहले ए ने काम छोड़ दिया तथा काम समाप्त होने से बारह दिन पहले बी ने काम छोड़ दिया। सी ने कितने दिन काम किया ये ज्ञात करना है।
तो देखिए दोस्तों, ए बी सी तीनों मिलकर छत्तीस दिन में कर सकते हैं, चौवन दिन और बहत्तर दिन में पूरा कर सकते हैं कार्य को। तीनों मिलकर, यानी कि तीनों मिलकर कार्य आरंभ करते हैं। काम समाप्त होने से आठ दिन पहले ए काम छोड़ देता है तथा काम समाप्त होने से बारह दिन पहले बी काम छोड़ देता है। तो हमें क्या निकालना है, सी ने कितने दिन काम किया। तो चलिए हल करते हैं इसे। क्वेश्चन बोल रहा है ए किसी कार्य को छत्तीस दिन में कर सकता है, बी चौवन दिन में कर सकता है और सी जो है बहत्तर दिन में कर सकता है। तो छत्तीस, चौवन और बहत्तर का एल सी एम निकाल लीजिए, कितना आ जाएगा एल सी एम? एल सी एम आ जाएगा दो सौ सोलह। अब क्या करेंगे, छत्तीस का दो सौ सोलह से भाग दे दीजिए। दो सौ सोलह में छत्तीस का कितने बार जाएगा, छः बार जाएगा। चौवन से दो सौ सोलह कितने बार कट रहा है, चार बार कटेगा। और बहत्तर से दो सौ सोलह तीन बार कटता है। दो सौ सोलह क्या निकल गया, कुल कार्य निकल गया। ए बी सी तीनों मिलकर दो सौ सोलह का कुल कार्य निकल गया। और एक दिन की कार्य क्षमता निकल गई छः, चार और तीन। ए की एक दिन की कार्य क्षमता छः है, बी की चार है और सी की तीन है। छः, चार और तीन कितने हो गए, तेरह हो गए। अब देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कार्य समाप्त होने से कार्य समाप्त होने से आठ दिन पहले ए काम छोड़ देता है। तो देखिए ए की एक दिन की कार्य क्षमता कितनी है, छः है, और आठ दिन पहले काम छोड़ देता है, तो आठ दिन का काम निकाल लेते हैं उसका, तो कितना निकल जाएगा, आठ छिंग अड़तालीस। और फिर बोल रहा है काम समाप्त होने से बारह दिन पहले बी ने काम छोड़ दिया, तो बी की कार्य क्षमता कितनी है एक दिन की, चार है, तो चार गुणित बारह, तो कितना हो गया, बारह गुणित चार, ये भी अड़तालीस हो गया। तो टोटल कितना हो गया, अड़तालीस और अड़तालीस, ये हो गया छियानवे। तो देखिए टोटल कार्य कितना दिया है, दो सौ सोलह। ए आठ दिन पहले काम छोड़ देता है और बी बारह दिन पहले काम छोड़ देता है ख़त्म होने के, तो टोटल कार्य कितना निकलता है दोनों का, छियानवे। जो जो सी को करना पड़ेगा छियानवे यूनिट कार्य सी को कर, एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। तो ये देखिए कुल कार्य दो सौ सोलह और ये छियानवे अतिरिक्त जो सी को करना है इसको भी जोड़ देते हैं इसमें। टोटल कितना हो गया, हो गया तीन सौ बारह। अब क्या करेंगे, तीन सौ बारह को तेरह से डिवाइड कर देंगे तो सी का कार्य निकल जाएगा। सी कितने दिन में कार्य समाप्त करेगा ये निकल जाएगा। तो ये देखिए तेरह से ये चौबीस बार कट जाता है, तो सी कितने दिन में कार्य समाप्त करेगा, सी चौबीस दिन में कार्य समाप्त करेगा। सी चौबीस दिन में कार्य समाप्त करेगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ए अकेला एक कार्य को दस दिन में समाप्त कर सकता है, जबकि बी अकेला इसे पंद्रह दिन में समाप्त कर सकता है। यदि वे एक दिन छोड़कर एक दिन बारी बारी से काम करें तथा ए आराम करे तो कार्य समाप्त होने में कितने दिन लगेंगे? तो देखिए दोस्तों, ए अकेला दस दिन में कर सकता है और बी अकेला पंद्रह दिन में कर सकता है। यदि वे दोनों एक दिन छोड़कर, यानी कि बारी बारी से पहले ए करेगा फिर बी करेगा, काम करे और ए आराम करे, ए शुरुआत करे, तो कार्य समाप्त होने में कितने दिन लगेंगे ये ज्ञात करना है। तो चलिए हल करते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन दोस्तों। देखिए ए कितने दिन में कर सकता है अकेला काम, दस दिन में कर सकता है। बी कितने दिन में कर सकता है, बी अकेला पंद्रह दिन में कर सकता है। दस और पंद्रह का एल सी एम कितना आ गया, दस और पंद्रह का एल सी एम कितना आ गया, तीस आ जाता है। एल सी एम तीस आ गया। दस से तीस कितने बार कटेगा, तीन बार कटेगा। और पंद्रह से तीस दो बार कटेगा। कितने हो गए टोटल, ये कुल कार्य निकल गया तीस, ये कुल कार्य है तीस और ए एक दिन की कार्य क्षमता ए, ए और बी की। ए एक दिन में तीन यूनिट कार्य कर सकता है और बी एक दिन में दो यूनिट कार्य कर सकता है। तो टोटल कितने हो जाएंगे, तीन और दो पाँच, दोनों मिलकर एक दिन में पाँच यूनिट कार्य करेंगे। कुल कार्य कितना दिया है, तीस दिया है, और एक दिन की दोनों की कार्य क्षमता पाँच है। पाँच पाँच छक्के तीस, छः बार कट जाता है। यानी कि लगातार कार्य करे, लगातार कार्य करे तो छः दिन में कार्य समाप्त हो जाएगा।
लेकिन यहाँ क्या बोल रहा है, बारी बारी से, और ए आराम करे तो कार्य समाप्त होने में कितने दिन लगेंगे, यानी कि पहले ए करेगा फिर बी करेगा फिर ए करेगा फिर बी करेगा। तो दोस्तों यानी कि एक एक का गैप होके हो रहा है काम, एक दिन छोड़कर काम कर रहे हैं वो में काम जाएगा ही नहीं, एक दिन छोड़ छोड़ के करेंगे तो दुगने दिन हो जाएंगे, तो दो का गुणा कर देते हैं तो क्या आ गया, बारह दिन। बारह दिन में कार्य समाप्त होगा। एक एक दिन काम छोड़कर करेंगे तो बारह दिन में काम समाप्त होगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले क्वेश्चन पे। ए अकेले एक कार्य को सोलह दिन में समाप्त कर सकता है, जबकि बी अकेले इस कार्य को बारह दिन में समाप्त कर सकता है। यदि ए कार्य आरंभ करे तथा वे एक दिन छोड़कर एक दिन बारी बारी से काम करे तो सारा कार्य सारा कार्य कितने दिन में समाप्त होगा। तो देखिए ए अकेला कार्य को सोलह दिन में कर सकता है, बी अकेला कार्य को बारह दिन में कर सकता है। ए आरंभ करता है कार्य को तथा एक दिन छोड़कर बारी बारी से काम करते हैं दोनों, तो सारा कार्य कितने दिन में समाप्त होगा ये ज्ञात करना है। बिल्कुल वैसा ही है पहले क्वेश्चन जैसे। तो चलिए हल करते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है ए अकेला कार्य सोलह दिन में कर देता है और बी बारह दिन में करता है, तो सोलह और बारह का एल सी एम कितना आ गया, अड़तालीस आ जाता है। सोलह और बारह का एल सी एम अड़तालीस आ जाता है, कुल कार्य निकल गया ये। अब एक दिन की कार्य क्षमता निकाल लेते हैं इनकी। सोलह से अड़तालीस कितने बार कटा, तीन बार कटा। बारह से अड़तालीस कितने बार कटा, चार बार कटा। तीन और चार कितना हो गया, सात हो जाता है। तो एक दिन में ए और बी कितना कार्य यूनिट कार्य मिलकर सात यूनिट कार्य करते हैं और कुल कार्य अड़तालीस है। जब वे एक दिन में सात यूनिट कार्य करते हैं तो अड़तालीस यूनिट कार्य कितने दिन में करेंगे, तो अड़तालीस बटे सात कर देते हैं। तो ये सात से सात छिंग बयालीस, छः बार तो जा रहा है और सा, सात सतैया उनचास ज़्यादा हो जा रहा है अड़तालीस से, तो कितना बच रहा है, छः यूनिट कार्य बच जा रहा है। सात छिंग बयालीस और अड़तालीस दिया है तो छः यूनिट कार्य बच जा रहा है, छः बच रहा है।
ये देखिए दोस्तों, इस ए तथा बी मिलकर सात यूनिट कार्य कर रहे हैं। कितने दिन में? दो दिन में, क्योंकि बारी बारी से बोला है। पहले दिन ए ने किया, दूसरे दिन बी ने किया, तो दो दिन में सात यूनिट कार्य कर रहे हैं। तो अड़तालीस यूनिट कार्य कितने दिन में कर, छः गुणित दो कर देते हैं, कितना आ गया? बारह आ गया। लेकिन देखिए दोस्तों, यहाँ पे सात छिंग बयालीस, छः यूनिट कार्य अभी भी बच रहा है। अब देखिए, अब कार्य ए शुरू करता है तो पहले ए की बारी आएगी, तो इसमें से तीन यूनिट कार्य ए ने कर लिया एक दिन में, तो बचे कितने? तीन यूनिट कार्य बच गया। और अब बी की बारी आएगी, अब बी की बारी आएगी, लेकिन बी बी तो एक दिन में चार यूनिट कार्य कर सकता है, लेकिन कार्य तो कम है, तीन यूनिट ही है। तो क्या होगा दोस्तों, तो यहाँ पे आ जाएगा तीन बटे चार। तो टोटल कितना हो गया दोस्तों, बारह धन एक धन तीन बटे चार, ये हो गया तेरह सही तीन बटे चार। यदि ए और बी बारी बारी से कार्य करें तो सारा कार्य तेरह सही तीन बटे चार दिन, ऑप्शन नंबर सी। अगर आप अभी भी कंफ्यूज हो रहे हैं तो चलिए एक एग्जांपल से समझते हैं। देखिए दोस्तों, कुल अड़तालीस किलोमीटर सड़क बनाना है, कुल अड़तालीस किलोमीटर। एक दिन में वो कितने किलोमीटर बना रहा है? दो दिन में, सॉरी, पहले ए करता है फिर बी करता है, तो दो दिन में सात किलोमीटर बनाता है, दो दिन में सात किलोमीटर सड़क बनाता है। तो ये देखिए, सात से अड़तालीस को डिवाइड कर दीजिए, कितने जोड़े बनते हैं दो दो के, सात छिंग बयालीस और सात सत्ते ये उनचास, सात बार करें तो ज़्यादा हो जा रहा है अड़तालीस से, इसलिए छः जोड़े बन रहे हैं प्रॉपर, छः जोड़े प्रॉपर बन रहे हैं और बयालीस किलोमीटर सड़क बन रही है, यहाँ तक बन रही है सड़क। छः दो दो के कितने जोड़े बन रहे हैं, छः जोड़े बन रहे हैं, तो दो दो के जोड़े बन रहे हैं, तो इससे गुणा दो से कर दो, कितने हो गए, बारह हो गए।
तो बारह दिन में बयालीस यूनिट कार्य हो रहा है, जबकि अड़तालीस करना था। कितने यूनिट बच गए? छः यूनिट बच गए, छः यूनिट कार्य बच गया। अब ए जो है वो बोलता है मेरी बारी पहले आती है, यानी कि कार्य आरंभ ए करता है, तो ए अगले दिन ए कार्य करेगा, तो छः में से तीन को घटा दीजिए, कितने बच गए? अगला दिन तो दिन भी एक जोड़ दीजिए, छः में से तीन गए, तीन बच गए। लेकिन अब चा बी की बारी आएगी, बी तो चार यूनिट कार्य कर सकता है एक दिन में, लेकिन काम कितना बचा है? तीन यूनिट कम बचा है, तो क्या आ जाएगा? धन तीन बटे चार, क्योंकि चार भाग में से वो सिर्फ तीन भाग कर कर रहा है, चार कर सकता चार भाग है लेकिन तीन भाग ही कर रहा है, इसलिए जोड़ देंगे सबको। बारह और एक तेरह, तेरह सही तीन बटे चार, ये आ जाएगा answer option number C. A B C एक कार्य को क्रमशः बीस दिन, तीस दिन और साठ दिन में समाप्त कर सकते हैं। यदि ए लगातार कार्य करे यदि ए लगातार कार्य करे तथा हर तीसरे दिन बी तथा सी ए के साथ मिलकर कार्य करे तो कार्य कितने दिन में समाप्त होगा? तो पहले दिन भी तो ए काम करता है, दूसरे दिन भी ए ही काम करता है और तीसरे दिन ए बी और सी तीनों मिलकर कार्य करते हैं। तो हमें क्या ज्ञात करना है? कार्य कितने दिन में समाप्त होगा ये ज्ञात करना है। तो चलिए हल करते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है ए बीस दिन में करता है कार्य को, बी तीस दिन में कर सकता है और सी साठ दिन में कर सकता है। ए बी और सी एल सी एम कितना आ जाएगा? साठ आ जाएगा। कुल कार्य निकल गया ए बी सी का, कुल कार्य कितना है? साठ। तो एक दिन की कार्य क्षमता निकाल लेते हैं। बीस से साठ कितने बार कटेगा? तीन बार कटेगा। और तीस से साठ कितने बार कट रहा है? दो बार कट रहा है। और साठ से साठ एक बार। तो ये क्या निकल गई? ए बी सी की एक दिन की कार्य क्षमता। ए एक दिन में तीन यूनिट कार्य कर सकता है, बी एक दिन में दो यूनिट कार्य करेगा और सी जो है एक दिन में एक यूनिट कार्य ही कर सकता है।
अब आगे क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पहले दिन तो ए ही कार्य करता है, दूसरे दिन भी ए कार्य करता है, और जो तीसरा दिन है उसमें ए बी और सी तीनों मिलकर कार्य करते हैं। तो ये देखिए यहाँ से ए का एक दिन की कार्य क्षमता कितनी है, तीन है, बी की दो है और सी की एक है। तो चलिए लिख देते हैं, तीन यूनिट कार्य करता है एक दिन में, धन ए फिर से तीन यूनिट कार्य कर रहा है, ये देखिए यहाँ पे फिर ए कार्य कर रहा है, धन बी कितनी यूनिट कार्य कर रहा है, दो यूनिट कार्य कर रहा है, और सी एक यूनिट कार्य करता है। जोड़ दे तो सब, जोड़ देते हैं सबको, कितना हो गया दोस्तों ये बारह हो गया। कितने दिन में बारह यूनिट कार्य कर रहे हो, बारह यूनिट कार्य कितने दिन में कर रहे हैं, तीन दिन में कर रहे हैं, तीन दिन में बारह यूनिट कार्य कर रहे हैं। ये देखिए ना, पहले दिन एक कार्य कर रहा है, दूसरे दिन भी एक कार्य कर रहा है, और तीसरे दिन तीनों मिलकर कार्य कर रहे हैं। तीन दिन में बारह यूनिट कार्य हो रहा है। सड़क वाले एग्जाम्पल से समझते हैं। ये देखिए टोटल कितनी सड़क बनाना है, साठ किलोमीटर सड़क बनाना है, और तीन दिन में कितनी किलोमीटर सड़क बन रही है, तीन दिन में बारह किलोमीटर सड़क बन रही है। अब बनाना तो साठ है, तो बारह को साठ से डिवाइड कर दीजिए तो तीन तीन के जोड़े निकल जाएंगे, कितने जोड़े बन रहे हैं। तो बारह भाग से डिवाइड कर देते हैं तो ये पाँच बार चल जाता है, यानी कि पाँच जोड़े बन रहे हैं तीन तीन के, पाँच जोड़े तीन तीन के बन रहे हैं, तो कितने हो गए, पंद्रह हो गए, पाँच तिया पंद्रह, यानी कि पंद्रह दिन में पूरी सड़क बन जाएगी, पंद्रह दिन में पूरी सड़क बन जाएगी। तो क्या करेंगे दोस्तों, साठ को बारह से डिवाइड कर देते हैं, बारह पंचे साठ गुणित पाँच जोड़े बन रहे हैं तीन तीन के, तो तीन से गुणा कर दो, पाँच तिया पंद्रह। तो कार्य कितने दिन में समाप्त हो जाएगा, पंद्रह दिन में, ऑप्शन नंबर बी। यह क्वेश्चन दोस्तों, ए किसी काम को बारह दिन में समाप्त कर सकता है, बी इसे दस दिन में समाप्त कर सकता है, ए और बी तथा सी तीनों मिलकर इसे पाँच दिन में पूरा कर सकते हैं, सी अकेला इसे कितने दिन में पूरा करेगा। ए बारह दिन में कर सकता है, बी दस दिन में कर सकता है, और ए बी सी तीनों मिलकर पाँच दिन में कर सकते हैं। तो सी जो है अकेला इसे कितने दिन में करेगा ये याद करना है हमें। तो चलिए हल करते हैं।
क्वेश्चन कह रहा है एक काम को बारह दिन में कर सकता है, बी दस दिन में कर सकता है और ए बी और सी मिलकर कार्य को कितने दिन में कर सकते हैं? पाँच दिन में कर सकते हैं। तो बारह बारह दस और पाँच का एल सी एम कितना आ जाएगा? साठ आ जाएगा। बारह से साठ कितने बार कट जाता है? पाँच बार कट जाता है। दस से साठ कितने बार कट है? छः बार कटेगा। और पाँच से साठ कितने बार कट जाएगा? बारह बार कटेगा। तो ये टोटल कार्य निकल गया। और ए एक दिन की कार्य क्षमता है, ए की एक दिन की कार्य क्षमता पाँच है, बी की छः है और ए बी सी की तीनों की कार्य क्षमता बारह है। तो ये देखिए ए बी सी की कार्य क्षमता कितनी है? बारह है। ए बी सी तीनों की कार्य क्षमता कितनी है एक दिन की? बारह है। तो ये देखिए ए की कार्य क्षमता कितनी है एक दिन की? पाँच है, तो ए का मान रख देते हैं। बी की कितनी है? छः है। धन सी की निकालना है हमें बारह। तो क्या आ जाएगा दोस्तों सी की कार्य क्षमता? पाँच और छः कितने हो गए? ग्यारह। बारह में से ग्यारह को घटा दो, एक आ गया। सी जो है एक दिन में एक यूनिट कार्य करता है, तो साठ यूनिट कार्य कितने दिन में करेगा? साठ बटे एक तो बराबर साठ, यानी कि साठ दिन में कार्य समाप्त करेगा सी। सी अकेला साठ दिन में समाप्त कार्य को समाप्त करेगा। तो ऑप्शन नंबर बी। ये देखिए दोस्तों क्वेश्चन, ए तथा बी मिलकर किसी कार्य को बारह दिन में तथा बी तथा सी मिलकर इस कार्य को पंद्रह दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि सी की तुलना में ए दुगना अच्छा कार्य करता हो तो उस कार्य को पूरा करने में बी कितने दिन लेगा? ए तथा बी मिलकर बारह दिन में करते हैं, बी और सी मिलकर पंद्रह दिन में करते हैं। और आगे बोल रहा है सी की तुलना में ए दुगना अच्छा कार्य करता हो तो इस कार्य को पूरा करने में बी कितना समय लेगा। तो चलिए हल करते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है ए और बी मिलकर कार्य को बारह दिन में करते हैं और बी और सी मिलकर कार्य को पंद्रह दिन में करते हैं। बारह और पंद्रह का एल सी एम कितना आ गया? एल सी एम आ गया साठ।
बारह से साठ को कितने बार डिवाइड होगा, पाँच बार होगा, बारह पंचे साठ। और पंद्रह से सात की साठ कितने बार कटेगा, चार बार कट जाता है। टोटल कितना हो जाता है, पाँच और चार नौ हो गया। ये कुल कार्य निकल गया और ये एक दिन की कार्य क्षमता निकल गई। आगे क्वेश्चन बोल रहा है सी की तुलना में ये दुगना अच्छा कार्य करता है, यानी कि सी एक काम करता है तो जो दो, ए दो काम करता है, तो इनका रेशो क्या निकल गया, ए अनुपात सी बराबर दो अनुपात ए निकल गया, दो अनुपात एक। तो यहाँ देखिए दोस्तों ए और बी एक दिन में पाँच यूनिट कार्य करते हैं, तो देखिए ए धन बी पाँच यूनिट कार्य करते हैं। ए की वैल्यू कितनी दी है, दो दिए यहाँ पे देखिए, तो रख देते हैं दो धन बी बराबर पाँच। तो बी बराबर क्या क्या आ जाएगा, दो का पक्षांतर इधर होगा तो पाँच में से दो चल जाएगा, तीन बचेगा। बी एक दिन में तीन यूनिट कार्य करेगा तो साठ यूनिट कार्य कितने दिन में करेगा, तो साठ बटे तीन कर दिए, तीन दूनी छः, यानी कि कार्य कितने दिन में करेगा बी, बीस दिन में कार्य करेगा। बीस दिन में बी कार्य करेगा पूरा कार्य, ऑप्शन नंबर डी। अगले वीडियो में दोस्तों Time and work के बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन और भी और आएंगे। जब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम Time and work का पार्ट थर्ड पढ़ेंगे। Thank you for watching.